विद्यार्थियों गुड मॉर्निंग। आज बच्चों नेक्स्ट चैप्टर करें class 7th का, ठीक है, class 7th का next chapter rulers and building, chapter 5th बच्चों ये करेंगे, ठीक है। अब ये सबसे पहले ये समझना प्रयास करें आप कि भैया किसके बारे में पूछेगा, किंग, क्लियर, और उन्होंने कौन सी बिल्डिंग बनवाई, इससे तात्पर्य बच्चों कि कौन सी बिल्डिंग उन्होंने बिल्डिंग्स बनवाई और इन्होंने कौन सी टेक्निक अपनाई, ये है तीन बातें। फर्स्ट किंग राजा कौन था, which buildings they made, then technique, which technique they applied, ठीक है, टू मेक दैट बिल्डिंग। ये बच्चों अब ये कहते हैं कि भाई 7th सेंचुरी से लेकर के टेंथ सेंचुरी तक कोई ज़्यादा वो नहीं था, क्लियर, ठीक है, कोई ज़्यादा सुपरस्ट्रक्चर टाइप से बिल्डिंगें नहीं थी, ये बात भी। और उसके बाद एट्थ सेंचुरी से लेकर ट्वेल्थ तक नई बिल्डिंग आई। और मैं ये कहूँ कि भाई ट्वेल्थ सेंचुरी में एडी में कुछ नई टेक्निक आई भारत में, क्योंकि यहाँ से दिल्ली जो सल्तनत है, Delhi Sultanate बच्चों, इसकी स्थापना होती है 1206 में, यह होती है। तो Muslim brought new technique here, ठीक है, ये बच्चों। अब इन्होंने ये किया कि कुतुब उद्दीन ऐबक, ऐबक, ठीक है बच्चों, इन्होंने बिल्डिंग बनाई Qutub Minar, Qutub Minar, this building was started by Qutubuddin Aibak. लेकिन इसका मतलब ये नहीं बच्चों कि Qutub Minar कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपने नाम से बनवा दी, नो, ये ठीक नहीं है। इन्होंने एक सूफी संत थे शेख, शेख एस शेख कुतुबुद्दीन ऐबक, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, तो ये नाम बच्चों उसका पूरा संत थे जो उनका, शेख बच्चों कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, ठीक है, बख्तियार काकी बच्चों ये इनकी याद में बनाई थी, इनके सम्मान में बिल्डिंग जो बनाई Qutub Minar कुतुबुद्दीन ऐबक ने, शेख कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इनके सम्मान में बनाई थी बच्चों। लेकिन इन्होंने एक पोर्शन ही पूरा किया, फिर ये डाइड, मर गए। उसके बाद फिर दूसरे जो राजा आए ना, इल्तुतमिश, इन्होंने बनवाई, मोहम्मद बिन तुगलक इन्होंने बनवाई। उसके बाद फिरोज शाह तुगलक, उन्होंने किया इस पे काम। उसके बाद सिकंदर लोदी, इन्होंने भी किया काम, कुछ रिपेयर। फिरोज शाह तुगलक के समय तो टाइम में तो ये जो आकाश से जो बिजली होती है थंडरबोल्ट, ये स्ट्राइक करके थी, एक पोर्शन गिर गया था ऊपर वाला, ठीक है। उसके बाद फिर इन्होंने एक बड़े पोर्शन को उतार करके जो दो छोटे पोर्शन जोड़ दिए उसमें आसानी के लिए, ठीक है ना। फिरोज शाह तुगलक के समय में ये हुआ था, ठीक है। ये पांच मंजिला स्टोरी बिल्डिंग है बच्चों, और इसके ऊपर एंगुलर डिजाइन और क्राउड, ये टेक्निक ये जो बिल्डिंग है उस पे लिख वो अपनाई गई। इसके साथ साथ जो कुरान की आयतें हैं, आयतें कुरान की, इसके ऊपर वो भी लिखी गई बिल्डिंग पे, ठीक है। और इसके साथ ये कहा जाता है कि भाई यहाँ पे एक स्कूल था, जो उसमें आई बात, कुछ कहते कि भाई हिंदू मंदिर था, कुछ कहते जैन मंदिर था, कुछ कहते संस्कृत स्कूल था। अलग-अलग रिसर्च कहती है, कोई ठोस प्रमाण अब तक एक नहीं पढ़ा, मैंने तो नहीं पढ़ा, पढ़ा थी अलग-अलग बातें पढ़ी हैं, ठीक है। ये मान लीजिए आप कि यहाँ पे कुछ संस्कृत के जो श्लोक हैं वो भी लिखे हुए बच्चों इस पे, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिए कि यहाँ पे इस पर ये जो बिल्डिंग है इस पे ये हुआ है। क्लियर बच्चों कि इसका मतलब है कि किस राजा ने क्या बनवाया और कौन सी टेक्निक अपनाई। ये कहते हैं कि भाई इससे जो पहले है ट्वेल्थ सेंचुरी मान लो बच्चों, ट्वेल्थ सेंचुरी से पहले मान लो कि चार दीवारें खड़ी कर दी, चार दीवारें, ठीक है। इस साइड में जो कमरा रूम बनता ना उसके ऊपर क्या बना दी, स्टोन की स्लैब कर दी, स्टोन स्लैब कर दी, स्लैब, ठीक है, छोटी छोटी स्लैब डाल दी उसके ऊपर।
स्लैब, और इसके बीच में जो वुडन है, वुडन बीम, छोटे भी बड़े वो डाल दिए। ये कहते आसान थी, लेकिन एक जो सुपरस्ट्रक्चर है, बड़ी बिल्डिंग, बड़ी बिल्डिंग उसके लिए आसान नहीं है। ये कह रहे हैं कि उसके लिए आसान नहीं है, उसके लिए एक नई टेक्निक चाहिए। इनसे तात्पर्य है क्योंकि दिल्ली सल्तनत के राजा बाहर से आए थे, कुतुबुद्दीन मोहम्मद गौरी, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रजिया, बलबन, ठीक है, फिर खिलजी वंश, फिर तुगलक वंश, फिर सैयद वंश, देन लोधी वंश, ठीक है, डायनेस्टी ये थे बच्चों। अब यहां से आगे बढ़े हम। अब ये कहते हैं कि जो दो प्रकार की बिल्डिंगें थी, two types of buildings, two types of buildings ये बच्चों। एक कौन सी जो सेफ बनाएगी बिग टाइप से, किसके लिए, जो फोर्ट था, forts, पैलेस, ठीक है, इस प्रकार की जो राजा आराम करेगा जिसमें, ठीक है। दूसरी कौन सी बनाई गई, पौंड, ठीक है, टेम्पल, mosque, ठीक है, इस प्रकार की बिल्डिंगें हैं वो बनाई गई। इसमें दो प्रकार की बिल्डिंग है, ठीक है। अब जो पहली बिल्डिंग है, पहली बिल्डिंग, उसमें ये मानिए कि तो राजा का रहने का स्थान है, इसलिए बहुत ही बिग स्ट्रक्चर है, और उसके साथ साथ ये सेफ भी है, क्योंकि राजा रहेगा तो इसलिए अलग प्रकार से एक तरह से सुरक्षित और संरक्षित ये भी है बच्चों ये, ठीक है। और दूसरे हैं पोंड बनवा दिया, बावली बनवा दी, mosque बनवा दी, इस प्रकार के जो चीज़ें बिल्डिंग वो बनवा दी। अब यहाँ पे जो बारहवीं शताब्दी है, ट्वेल्थ सेंचुरी एडी, अब यहाँ से दो चीजें आई बच्चों, दो, ठीक है ना, टू फीचर आए इस architecture में, ठीक है। architecture जो स्टाइल थी उसमें दो चीजें आई, एक तो आई बच्चों बीम, ठीक है, और उसके साथ आर्क ये आया, और दूसरा आया यहाँ पे लाइमस्टोन, विद सीमेंट, ठीक है, ये आया बच्चों यहाँ पे। अब इनके साथ अब यहाँ पे एक जो नई बात चली थी कि रूम है, रूम ज्यादा है और डोर है वो भी ज्यादा है, रूम ज्यादा हो डोर भी ज्यादा होंगे, उसमें तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। विंडो है वो भी ज्यादा बच्चों, यहाँ पे हो गया। इसका मतलब रूम ज्यादा हुई तो बिल्डिंग बड़ी हो गई जी, अंडरस्टैंड है, अंडरस्टैंडिंग अंडरस्टूड है, ठीक है ना। रूम ज्यादा है तो बिल्डिंग बड़ी हो गई, बिल्डिंग बड़ी है तो डोर भी ज्यादा होंगे, विंडो भी ज्यादा होंगे, इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे रूफ एक बच्चों, फिर डोर और फिर विंडो, ये बड़े हो गए ना सारे के सारे। अब यहाँ पे ये हुआ कि वर्टिकल पिलर, वर्टिकल पिलर ये खड़े किए गए, ये खड़े किए गए बच्चों, ठीक है, बड़ी बिल्डिंग बड़ी स्ट्रक्चर बनाने के लिए। और उसके ऊपर बीम डालेगा, बीम सहतीर, सहतीर एक और की गई आर्क, एक डिजाइन और किया गया बच्चों आर्क, ठीक है, ये किया गया। अब ये आर्क पहले नहीं था बिल्डिंगों में, भारतीय बिल्डिंगों में ये आर्क पहले नहीं था, ये ध्यान रखिए आप। पहले डोम था, बुद्ध के बनाए गए स्तूप जो, उसमें डोम था, बट आर्क वाज एब्सेंट, ठीक है ना, in the Indian buildings before Muslim, ये ध्यान रखिए। अब इसमें इन्होंने जो छत थी ये, ये लाइमस्टोन और सीमेंट कंक्रीट ये कर दी मजबूती के लिए। अब जो लाइमस्टोन है ये बच्चों, ये पत्थरों को पीस करके फिर बनाया जाता है। ये जो सीमेंट है, जो मॉडर्न टाइम में सीमेंट है, उससे बहुत ज़्यादा उम्र होती है उसकी। जैसे आप देखते हो कि भाई Taj Mahal खड़ा है, लाल किला खड़ा है, Qutub Minar खड़ी है, रिनोवेशन हुआ इनका, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन जो दूसरे बाहर के जैसे देशों में हैं वहाँ भी बिल्डिंगें खड़ी है। हमारी जो पार्लियामेंट थी वो मेरे ख्याल में 1930 के आसपास बनी है।
ठीक है। लेकिन बहुत से देशों में पार्लियामेंट है वो पंद्रहवीं सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी में बनी है। पुरानी प-, जो बिल्डिंग है वो आज तक सेफ है मतलब, ठीक है, Europe में। तो ये हुआ बच्चों कि भाई ये इससे ये हुआ कि आरक से जो यह का जो वेट था यहाँ का उसने कर दिया। फिर यहाँ पे एक डोड भर दी ईंटों की या स्लैब की, ताकि आरक को रोककर इसको और मजबूती देने के लिए ये भर दी। इससे बिल्डिंग मजबूत होगी। जो बड़ी बिल्डिंग थी, जो सुपरस्ट्रक्चर बना, अब उसके गिरने का खतरा बहुत ही कम या न के बराबर ये हुआ। जो बीम आया, जो हम लेंटर डालते, जैसे बीम है, अब ये बीम आ गई, लेकिन थे सारे पत्थरों के, ये ध्यान रखना बात है। स्टोन है ना उसके थे, और लाइम स्टोन है, सीमेंट है, कंक्रीट है, उसका प्रयोग हुआ था, इसलिए बिल्डिंगें बहुत ही अच्छी बनी थी। ठीक है, तो दो प्रकार की बिल्डिंगें बनी बच्चों, एक राजा का पैलेस मान लो, वो फोर्ट मान लो, इस प्रकार जो आया ऐसा आराम करने की, दूसरी जो पौंड थे, बावली थी, टेम्पल थे, म-, mosque थी, इस प्रकार के बने। ठीक है, ये हुआ। अब खजुराहो का मंदिर बना, कदारिया महादेव का मंदिर ये बना बच्चों। राजा थे धंगदेव, धंगदेव 999 एडी बनाया। अब भारत में तीन प्रकार की स्टाइल है भवन बनाने की, थ्री टाइप्स ऑफ स्टाइल, ठीक है ना। पहली north India Nagar, north India की बच्चों। थर्ड है बच्चों द्रविड़, ठीक है, द्रविड़ शैली, स्टाइल या शैली। अब जो बीच में छोड़ दी मैंने सेकंड, वो इसलिए छोड़ दी बच्चों कि इन दोनों का मिश्रण है, वो दोनों का मिक्सचर है। कुछ इसके जो सिम्टम थे वे, कुछ इसके सिम्टम, ठीक है ना, दोनों के फीचर लेकर के फिर एक शैली बनाई जिसको वेसर शैली बोलते हैं, ठीक है। इसलिए जो मध्य भारत है तो उसकी वेसर शैली, ये तीन प्रकार की स्टाइलें बनी। राजा धंगदेव 999 में खजुराहो का बहुत बड़ा विशाल मंदिर है, ठीक है। अब ये जो विशाल मंदिर है इसमें एक तो एंट्रेंस गेट, एंट्रेंस गेट जो प्रमुख विशेषता बच्चों, इसके साथ साथ एक सनेक्टम जिसको हम कहेंगे गर्भगृह, एक ये दो प्रमुख है, ठीक है। एक होता प्रदक्षिणा, ये चारों तरफ चक्कर काटने वाला रास्ता जो सनेक्टम है उसके चारों तरफ, ठीक है, ये है। अब जो सनेक्टम है या गर्भगृह है, ये वो है जहां पे भगवान की स्टैचू है वो रखी जाती है, स्टैचू जहां रखी जाती है भगवान की वो है। इसमें ओनली किंग और उसकी family and priest were allowed to enter, not common people, ठीक है, नॉट कॉमन पीपल। ये रहा बच्चों इसका, ठीक है, जो धंगदेव ने बनवाया था उनका जो मंदिर, उसके बारे में ये प्रमुख बात रही। अब इसके साथ साथ जो दूसरा उदाहरण है वो है तंजावुर का। किसका बच्चों? तंजावुर। किसने बनवाया? चोल राजा। कौन से? Raja Raj. कब शासन किया? 985 से लेके 1014 तक इनने किया था। किसका मंदिर बना? Rajrajeshwar temple, ठीक है ना, Rajrajeshwar. इसको या हम कहें बृहदेश्वर टेम्पल, देश्वर टेम्पल, ये मंदिर, ये बच्चों। अब इसकी जो खास विशेषता रही, ये द्रविड़ शैली में है इसमें, ठीक है, ये बच्चों किसमें है? द्रविड़ शैली में है। अब इसके जो द्रविड़ शैली है, बेस बड़ा, बेस बड़ा मान लो, इसके ऊपर फिर रूम, इसके ऊपर फिर स्ट्रक्चर, फिर स्ट्रक्चर, फिर स्ट्रक्चर, फिर स्ट्रक्चर, उसका फिर स्ट्रक्चर, फिर एक गुम्बद, इस प्रकार, ठीक है। अब जो बृहदेश्वर जो मंदिर है, इस पे 90 टन का एक पत्थर लिखा हुआ है, सिंगल स्टोन, सिंगल स्टोन, ठीक है ना, नब्बे नाइन्टी टन का एक पत्थर बच्चों, ठीक है। अब ये कैसे चढ़ा होगा, उस समय हाइड्रोलिक की मशीन नहीं थी, कुछ नहीं थे। तो वैज्ञानिक जो आर्कियोलॉजिस्ट जो हिस्टोरियन ने एक अनुमान लगाया कि भाई ये हो सकता है कि ये एक इनने रास्ता बनाया हो ऐसे, ठीक है ना, चार या पाँच किलोमीटर, चार या पाँच किलोमीटर इस साइड में भी और इस साइड में भी स्लोपिंग वे ये बना हुआ। ये स्लोपिंग वे बनने के बाद ये हो सकता है कि इस पत्थर मान लो ये नाइन्टी टन का ये है, अब इसको यहाँ से बांध दिया रस्सियों से और यहाँ से ऊपर ले गए, यहाँ पे व्हील लगा दिए, ठीक है, व्हील लगा दिए, और इधर एलिफेंट है, एलिफेंट्स उनको लगा दिया, पत्थर को बांध दिया रस्सियों से और फिर यहाँ से चकली पर से ऐसे उसको खींचा गया, फिर ये पत्थर को टिका गया। ऐसे टेक्निक रही होगी बच्चों। इसलिए जो यहाँ के जो गांव है ना, जो इसके आसपास जो बसे हैं, उसको बोलते चारू पल्लम। चारू पल्लम, चारू पल्लम का मतलब ये होता है कि जो भी स्लोपिंग में जो सिस्टम किया प्रयोग, उसके कारण जो हुआ उसको बोलते बच्चों, ठीक है। मंदिर के जो साथ के गांव थे, जो स्लोप करके फिर जो पत्थर रखा गया, जो रास्ता बनाया गया, उसको बोलते चारू पल्लम। इन गांव को चारू पल्लम इसलिए बोलते हैं, ठीक है। फिर दूसरी बात ये कि इन्होंने अपने आप को, जो चोल थे, ये अपने आप को भगवान का प्रतिनिधि मानते थे, representative of God, they believed in this system. इसलिए भगवान के साथ साथ जो राजा थे, किंग थे, उनकी भी और कुछ इनके जो भक्त थे उनकी भी तस्वीरें बनी थी, भक्तों की भी। तो ये माना जाता था कि वे नहीं, एक भगवान जनता के लिए, एक भगवान इनके लिए, दोनों की मुलाकात कहाँ है? मंदिर में, यहाँ पे है। इस प्रकार की कंसेप्ट उस समय में थी, मतलब दक्षिण भारत में, ठीक है बच्चों। तो ये था राजराजेश्वर जो तंजावुर का मंदिर है, वहां का बृहदेश्वर मंदिर। राजराजेश्वर इसलिए बोला गया बच्चों कि भाई राजा ये है, इसने बनवाया था। बृहद इसका मतलब है शिव, बृहदेश्वर का, भगवान शिव से तात्पर्य बच्चों इनका, उनको बोलते हैं दक्षिण भारत में, ठीक है। तो ये है बच्चों।
अब इसी प्रकार जैसे हिंदू सिस्टम में है कि भगवान को माना कि भी प्रतिनिधि, भगवान के प्रतिनिधि माना, इसी प्रकार जो मुस्लिम हैं उनमें है, मुस्लिम जो राजा थे उनमें ऐसे बच्चों क्या अल्लाह की परछाई, अपने आप को ये कहा गया, शेडो ऑफ अल्लाह ये बोला गया बच्चों, ठीक है। और अलाउद्दीन खिलजी, इनके बारे में तो और भी ज़्यादा बड़े कहा गया कि भाई ये काफ़ी जो सुलेमान है, जो मूसा है, उस प्रकार के इनमें गुण थे, क्वालिटी थी, इसलिए अल्लाह है उसके प्रतिनिधि थे। ये बात जो अलाउद्दीन खिलजी है उनके बारे में कही गई है। क्योंकि जो मस्जिदें बनी, जबकि जो मॉस्क थी, मॉस्क में बच्चों ये है कि कोई स्टैचू नहीं है, जो मुस्लिम धर्म है उसको नहीं मानता है, मूर्ति पूजा विश्वास नहीं करता, लेकिन वो आराधना करता है, उपासना जरूर करता हो, इसमें कोई दो राय नहीं है कि जो अल्लाह है वही सुप्रीम है। अल्लाह के जो प्रतिनिधि कौन थे? वो थे बच्चों पैगंबर, पैगंबर मोहम्मद ये थे। और पैगंबर मोहम्मद के फिर उत्तराधिकारी कौन आए? खलीफा, खलीफा ये आए बच्चों, इसके उत्तराधिकारी ये आए। इस प्रकार जैसे हिंदू धर्म में भग-, राजा अपने आप को भगवान का प्रतिनिधि मानता है, तो सेम यहाँ भी अल्लाह की परछाई मानता अपने आप को राजा। ठीक है विद्यार्थियों, तो बच्चों इस प्रकार अलाउद्दीन खिलजी के बारे में कहा गया मूसा और सुलेमान के जो गुण है वो इसके अंदर है, तो अल्लाह की परछाई इसको कहा गया। इसी प्रकार जैसे इल्तुतमिश थे, इन्होंने दिल्ली एक कुहना, पुराने शहर का नाम बच्चों ये ओल्ड सिटी, उसके पास से एक तालाब बनवा दिया जिसको बोलते राजा का तालाब। ठीक है, राजा का तालाब या पौंड ये बनवा दिया। उससे इसका जो स्टेटस था इल्तुतमिश का वो बढ़ा, इससे उसके पर मतलब काफ़ी प्रशंसा हुई जनता में कि भी इस प्रकार की बात है, राजा ने बहुत अच्छा कार्य किया है। इस प्रकार ये कहे हम के भी राजा जन जमीन के ऊपर भगवान का डेलीगेट थे या रिप्रेजेंटेटिव थे बच्चों, ये है मतलब। ठीक है।
अब के मंदिर, मस्जिद, कुएं ये सब बने। अब बात आती है कि भाई इन्होंने मंदिर जो टेम्पल है उनको क्यों तोड़ा, ये बात आती है। किसी भी चीज को, टेम्पल है, mosque है, उनको क्यों तोड़ा। अब और कोई अच्छे काम तो है नहीं ये। तो बेटा कोई भी चीज होती, ध्यान से सुनिए, उस समय में या अब के समय में धन के लिए तोड़ेगा, इसके लिए ये मान लो कि हम जैसे ये मान लें कि भाई रूस ने यूक्रेन के ऊपर आक्रमण कर रखा है, एक साल से ज़्यादा हो गया, तो उसका मतलब भी धन है कि यहाँ पे लैंड बेशक मिले, लैंड के साथ साथ यहाँ के पीपल भी आएंगे और यहाँ के जो रिसोर्स है ये भी आएंगे, जो रिसोर्सेस है वो भी आएंगे साथ के साथ। इसलिए सारा जो उद्देश्य होता है वो होता है धन के ऊपर कि भी धन वो किया जाए, ठीक है, इसलिए तोड़ा। अब इनमें धन को लेकर के इसलिए तोड़ा गया। अब उसमें चाहे महमूद गजनवी हो, उनने सबसे ज्यादा जो ध्यान किया आकर्षित आदमियों का, वो सोमनाथ का मंदिर था बच्चों, सोमनाथ टेम्पल ये था, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा धन संपत्ति मिली थी। ये कहा जाता है कि भगवान जो शिव है उसकी जो स्टेचू है वो हवा में लटक रही थी, जो गुम्बद था, जो गर्भगृह था, वहाँ पे जो रखे होते हवा में लटक रही थी। इस प्रकार का सिस्टम उस समय था मतलब, ठीक है। और श्री वल्लभ राजा थे, कौन से राजा थे? पांडे। इन्होंने सिलोन के ऊपर, श्रीलंका के ऊपर आक्रमण किया और आक्रमण करके राजा सेन, राजा सेन, ठीक है ना, वहां के जो राजा थे श्रीलंका के, राजा सेन प्रथम फर्स्ट, इसको हरा दिया। और इसको हराने के बाद फिर यहाँ से धन संपत्ति है उसको लूट लिया इन्होंने, <clears throat> लूट के ले आए। इसी प्रकार दूसरा जो उद्देश्य रहा कि Rajendra Chola was a great king और his period was eleven twelve ten बच्चों टेन ट्वेल्व और टेन फोर्टी फोर, ये था इसका पीरियड। इसने भी अपने समय के काफ़ी स्ट्रॉन्ग किंग थी और इन्हें इन्वेड किया दूसरे जो थे, चाहे चालुक्य हो उन पे किया, चाहे गंगा हो उन पे किया, चाहे सैन हो, नहीं सॉरी सैन नहीं बच्चों, पाल वंश, पाल वंश उन पे किया, और एक और रह गए बच्चों, इन पे इन्होंने आक्रमण किया। अब इनके ऊपर आक्रमण किया तो वहां से ये धन लाए, किसी भी रूप में लाए, चाहे मूर्ति सोने की लाए, गोल्ड की, दूसरे राज्यों से, या किसी जैसे काली माँ पाल पे जब किया तो काली माता इसकी तस्वीर लाए, मूर्ति लाए, और कहीं से भैरव के लाए, और बच्चों कहीं से गणेश उनके लाए, ठीक है ना। इस प्रकार ला करके फिर जो चोल के चोल मंदिर थे, चोल साम्राज्य मंदिर थे, उनमें रख दी गई। इस प्रकार इन्होंने किया था। मतलब तो मंदिरों को इसलिए तोड़ा गया कि केवल धन वहां पे इकट्ठा था, वो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन वेल्थ के कारण थे बच्चों, इसलिए उनके ऊपर इन्वेजन हुआ था, ठीक है। अब बच्चों की बाग गार्डन, ठीक है, मकबरे, mosque और किले, ये, ये बच्चों गार्डन, mosque एंड forts, ठीक है, तीन बातें। बेसिकली Mughal dymasty इसको लेकर के बेसिकली बच्चों कि मुगलों ने बाबर, हुमायूं, अकबर, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, शाहजहां बच्चों, इन्होंने आर्ट, लिटरेचर इसके ऊपर बहुत ध्यान दिया इन्होंने, ठीक है, इन राजाओं ने बहुत ध्यान दिया। बाबर के टाइम में ही पेंटर आए थे, वहीं से लाए थे। हुमायूं के टाइम में फिर वही रहे। अकबर के टाइम में एक तरह से एक नया डिपार्टमेंट बन गया, पेंटिंग का भी और मूर्ति बनाने का भी, स्टेचू बनाने का भी, ठीक है ना। जहांगीर के टाइम में फिर इसके साथ साथ ही ये पेंटिंग ठीक रहा है, मान लो पेंटिंग बनी, ठीक है, पेंटिंग के साथ साथ स्टेचू बने, स्टैचू बच्चों आदमी के नहीं है, ये ध्यान रखने बात, कभी सोचो आदमी स्टैचू है। इन्होंने जो किसके हैं एनिमल, इनके बनाए स्टैचू। कभी सोचो आदमी के, एनिमल, बर्ड्स, इनके बनाए या और किसी प्रकार के। लेकिन मुस्लिम धर्म में आदमी के स्टैचू बनाना गलत बात है, अच्छा नहीं माना जाता, नहीं बनाते, ठीक है। ये क्या इन्होंने, और जो बिल्डिंग थी वो बहुत ही शानदार और बहुत ही विशाल वो बनाई इन्होंने, ठीक है। तो जैसे हम देखते भाई हुमायूं के बाबर, बाबर की डेथ 1530 में हुई, लेकिन इनको काबुल जो इनकी इच्छा थी वहीं पे दफनाया गया, इसलिए जो काबुल है उसी में बाबर की mosque है, ये ध्यान रहे बात, ठीक है। जहांगीर की है लाहौर में, अकबर की सिकंदरा आगरा के पास है, ठीक है। तो इस प्रकार इनके साथ साथ जो buildings बनी बच्चों, ये भी बहुत ही सुपरस्ट्रक्चर्ड बिल्डिंग थी। जैसे Red Fort, ये Red Fort दो है, ध्यान रखना। Red Fort एक दिल्ली का है जिसको शाहजहां ने बनवाया, और एक आगरे का जिसको अकबर ने बनवाया, ठीक है। दो Red Fort बच्चों इस प्रकार। फिर दूसरे आग, आगरा, दिल्ली, फतेहपुर सीकरी, फतेहपुर सीकरी और बच्चों लाहौर, यहाँ पे बहुत सी बिल्डिंग बनवाई इन्होंने, चाहे गार्डन के रूप में बनवाई, चाहे mosque के रूप में बनवाई, या पैलेस के रूप में बनवाई, फोर्ट के रूप में बनवाई, लेकिन बहुत बनवाई। अब इन सब में ज़्यादा जो काम किया वो किया बच्चों शाहजहां ने। Red Fort एक तो ये, ठीक है, और दूसरा Taj Mahal एक ही, दोनों के बच्चों। और दोनों के दोनों बैंक के जो रिवर बैंक है, bank of river, bank of rivers, उन पे बने हैं, ये ध्यान रखना उस समय में। और यहाँ पे जो दिल्ली का जो था ये कि इसने शाहजहानाबाद, शाहजहानाबाद एक शहर भी बसाया जिसमें Red Fort है। तो इसमें दीवान आम, दीवाने आम और बच्चों दीवाने खास, दीवाने खास दो ये भी बने, बनवाए। जो मयूर सिंहासन है, पीकॉक थ्रोन, वो भी था बच्चों। अब यहाँ पे इसने जो बनवाए, ये एक चबूतरे बनवाए, दीवाने आम दीवाने खास, ठीक है ना, एक प्लेटफॉर्म पे। और प्लेटफॉर्म पे बनवा करके इसके साथ पेंटिंग करवाई पीछे, पेंटिंग, पेंटिंग के साथ साथ इसने एक पेंटिंग आर्फियस, ठीक है ना, आर्फियस इसकी बनवाई बच्चों, आर्फियस। ये कौन थे? ग्रीक के, यूनान के एक गॉड थे, जिसको वायलन वीणा बजाते हुए दिखाया गया है। इसके बारे में ये कहा जाता था कि भाई जब ये वीणा बजाते थे तो पक्षी सब कुछ शांत हो जाते थे। इस प्रकार की बात है इनके बारे में। जितनी बिल्डिंगें बनी सारी सारी रेड सैंड स्टोन और बच्चों वाइट मार्बल, इनसे बनी। और इसमें जो लाल किला है, इसमें जो काम हुआ वो पित्रा डोरा का काम हुआ बच्चों, ठीक है। Pietra dura is a technique, technique होती बच्चों, जो पत्थर होता है उसमें इनग्रेव्ड की जाती है कोई भी चीज़, चित्रकारी हो, पेंटिंग हो या कोई और कुछ काम हो, उसमें उकेरा जाता है और फिर उसमें रंग भरे जाते हैं, ठीक है। बहुत ही शानदार है। और लाल किला है, ये है Taj Mahal है और दो दूसरी buildings उसमें की अगर हम देखते तो ये लगता है कि नहीं ये रंग इतने पुराने नहीं होंगे कि भी शाहजहाँ टाइम तो कब से सोलह सौ सत्ताईस से नहीं सॉरी हाँ सोलह सौ सत्ताईस से सोलह सौ अट्ठावन तक रहा है, लेकिन उनके जो ग्रीनिश जो कलर है, जो ब्लू है, बहुत ही सुंदर है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिए कि ये रहा। फिर इसके साथ साथ शाहजहाँ के साथ जो औरंगजेब ने किया, इसने सॉरी अकबर ने किया, अकबर ने तैमूर लंका जो समरकंद में था, कंद में सिस्टम था बिल्डिंग बनाने का कि ऊंचे डोम, सुपर डोम, एक तो सुपर डोम बच्चे, एक सुपर आर्क, ये दो चीजें अपनाई अकबर ने। इसलिए उस समय की जो बिल्डिंगें बनी हुई हैं उसमें दिखाई देता है। तो इसके साथ ही जो मुगलों ने किया, वो क्या बच्चों, चार बाग सिस्टम। इन्होंने कहीं भी कोई भी mosque बनाई, लेकिन जैसे मान लीजिए ये mosque है, ठीक है बच्चों, तो इन्होंने इसको यहां से ये कर दिया और इसको चार भागों में बांट दिया, चार पार्ट में, वन टू थ्री फोर, ये mosque है, इसलिए इसको चार भाग, चार भागों में बांटा। और यहाँ पे इन्होंने गार्डन बना दिए, गार्डन, इसलिए सिस्टम चार बाग कहा जाता है। पानी का बहुत अच्छा सिस्टम था, ठीक है, बहुत ही अच्छा। और इसमें जो प्रमुख है वो लाहौर, कश्मीर और आगरा, यहाँ पे बने ये। मस्जिदों के साथ तो थे ही थे, लेकिन यहाँ पर भी बनवाए इन्होंने, ये कहा, ये क्या इन्होंने, ठीक है, ये सभी उसमें मिलेगा, जो भी Mughal शैली स्टाइल है उस सभी में मिलेगा, ये हुआ। और इसके साथ ही जो शाहजहाँ थे, शाहजहाँ जो इन्होंने दीवाने खास बनाया, एक चालीस पिलर का हॉल बनवाया था, ठीक है, चालीस पिलर का। तो एक ही उस बिल्डिंग में, उसके साथ साथ जो मैंने बताया कि बच्चों इस प्रकार एक चौतरा था, चबूतरा बनाया, उसके साथ एक वो चेयर रखी और ये मुंह करते थे किसकी तरफ, पश्चिम की तरफ, वेस्ट की तरफ, वेस्ट की तरफ, वेस्ट की तरफ किस लिए, कि नमाज पढ़ने के लिए, ठीक है ना। मुस्लिम इसी प्रकार करते हैं और उसको क्या बोलते थे, राजदा, ये बोलते थे कि आदमी सिर झुका के और घुटने टिका के जब वो करता, उपासना करता, उसको राजदा बोलते थे। अब इसको बोलते थे किबला, इस साइड मुंह करना किबला, और इस साइड मुंह क्या सारी जनता इसकी साइड में करे। इसका मतलब ये हुआ कि भाई जो खुदा की परछाई है, अल्लाह की परछाई, अल्लाह की परछाई, तो ये सिद्धांत मुगलों ने भी रखा इस प्रकार के, माना गया कि वे खुदा के परछाई है तो खुदा के प्रतिनिधित्व है जमीन के ऊपर, इस प्रकार की बात इन्होंने की थी, ठीक है। तो ये है बच्चों इसके बारे में, Mughal डायनेस्टी के बारे में कि अकबर हो, बाबर हो, शाहजहाँ हो, जहांगीर हो, इन्होंने काम किया है। बड़ी बड़ी buildings बनवाई, बाग थे वो बनवाए, और नई टेक्निक, आर्क थे, डोम थे, सुपरस्ट्रक्चर अकबर ने जैसे किया, ठीक है। इस प्रकार काम इन आदमियों ने, इन राजाओं ने किया है।
तो विद्यार्थियों, जो चार बाग सिस्टम था ये मुगलों की बहुत बड़ी देन है, क्योंकि चारों तरफ बाग लगाए गए, जो भी mosque था या पैलेस था उसके लिए, उसके चारों तरफ, ठीक है। अब बच्चों करते कि रीजनल एम्पायर कि उनका कितना प्रभाव पड़ा इस पे। जैसे मान लीजिए कि विजयनगर, ठीक है विद्यार्थियों, विजयनगर, बंगाल, मालवा और गुजरात, फतेहपुर सीकरी, ये बच्चों। अब विजयनगर का जो प्रभाव था, जो स्ट्रक्चर का, जो buildings का स्टाइल थी, उसका बीजापुर और गोलकुंडा इनके ऊपर प्रभाव पड़ा, ठीक है विद्यार्थियों, गोलकुंडा इसके ऊपर प्रभाव पड़ा। जो बंगाल की थी, जो छप्पर की छत ये जो बनाते थे, उसका प्रभाव मुगलों पे पड़ा और इन्होंने भी इस स्टाइल को अपनाया। मुगलों ने भी उनके स्टाइल देख के छत की, कि छप्पर की टाइप की छत बनाते, उसको देख करके इन्होंने अपनाया उसको। गुजरात और मालवा के ऊपर मालवा का प्रभाव फतेहपुर पुर सीकरी इसके ऊपर पड़ा बच्चों। फतेहपुर सीकरी के जो अकबर ने यहाँ building बनाई, बनवाई, उसका प्रभाव है यहाँ पे। जबकि अकबर ने क्या किया था कि तैमूर लंग का जो समरकंद में थे, एक तो डोम और एक arch, तो ये दो बड़े बनाए थे बच्चों इसने, आर्चेज, ठीक है ना, बड़े बनाए थे। फतेहपुर सीकरी और वृंदावन आपस में इनका प्रभाव एक दूसरे पे है, मतलब इस पे प्रभाव दिखा वृंदावन के ऊपर फतेहपुर सीकरी का, या ठीक है ना। इस प्रकार ये जो क्षेत्रीय जो राजा थे, एम्पायर्स थे, उनका प्रभाव या उनका बड़ों पे या छोटों का बड़ों पर इसका प्रभाव पड़ा था बच्चों, ठीक है। तो अब नए उसमें कि भाई एक शैली आई gothic, gothic style, Twelve and thirteen century AD बच्चों, ठीक है। किसकी थी यह? चर्च बनाने की, चर्च बनाने। सबसे प्रसिद्ध चर्च कौन सी इसकी? नॉट्रेडम चर्च, कहां पर है? पेरिस में। अब ये आ गई कि जो मीनार थी ना, मीनारेट ऊंची ऊंची हाई, ये आ गई, और आरक थे ये बड़े, ठीक है ना, ये बड़े हो गए। इस प्रकार की स्टाइल यहां पे आई चर्च बनाने संबंध में बारहवीं और तेरहवीं शताब्दी ईस्वी में, ठीक है। तो मतलब पॉइंटेड जो आर्क के थे, आर, आर्क थे वो बनाए गए और काफ़ी बड़े बिल्डिंगें बनी थी। और इसमें जो काम था ग्लास का वो भी किया गया इसमें। और इसके साथ साथ जो ईसा मसीह है उनसे संबंधित, ईसा मसीह तो जो क्राइस्ट, उससे संबंधित भी पेंटिंग यहाँ पे की गई बच्चों, ये किया गया काम। तो विद्यार्थियों चैप्टर मुश्किल नहीं है, बस बड़ा कह लो। इसने कहा था भाई किंग कौन थे, इनने कहा कि बिल्डिंग कौन सी थी, इनने कहा कि टेक्निक कौन सी थी, स्टाइल, टेक्निक या स्टाइल ये कौन सी थी, ये बात है बस। चाहे उसमें कुतुब इस्लाम बनी हो, चाहे जोधाबाई का महल बना हो, चाहे, अ, Qutub Minar बनी हो, चाहे, हम्म, Rajrajeshwar मंदिर बना हो, चाहे केदारिया का मंदिर बना हो खजुराहो में, ठीक है, चाहे भाई उसको खुद राजा को खुदा की परछाई कहा गया हो या राजा ने अपने आप को, हिंदू राजाओं ने भगवान का प्रतिनिधि मान लिया हो। बिल्डिंगें दो प्रकार की बनी, एक तो महल के रूप में, एक फोर्ट के रूप में, एक मंदिर और मस्जिद उसके तालाब उसके रूप में। एक पर्सनल यूज के लिए थी, एक पब्लिक यूज के लिए थी, ठीक है ना। Mughal राजाओं ने बाग लगाए, चार बाग बोलेगा, चार भागों में बांट दिया गया था। और नदियों के किनारे बनाए महल उनने, बिल्डिंग फोर्ट बनाए, जैसे दिल्ली में लाल किला शाहजहानाबाद बसा शाहजहां ने, और उसके साथ ही उसने, अ, नहर के साथ जो नदी थी यमुना नदी, उसके साथ बनाया, जो दिल्ली का किला है, ठीक है ना, लाल किला जिसको बोलते हैं, झंडा फहराया जाता वहां पे। और विद्यार्थियों Taj Mahal बनाया, वो भी वहीं बनाया, और उसके चबूतरा बना के फिर बिल्डिंग बना दी, उसके दक्षिण में फिर बाग बना दिया। इस प्रकार इनकी विशेषता रही बाग बनाने की, चाहे लाहौर की बात हो, चाहे कश्मीर की बात हो, चाहे आगरा की बात हो। तो बच्चों मुश्किल नहीं है, गोथिक लास्ट में यूरोपियन स्टाइल है, ठीक विद्यार्थियों।
सभी का धन्यवाद बच्चों।